Hello everyone, welcome to Magnet Brains, जहां आपको 100% free of cost education provide की जाती है। मतलब आपको यहाँ पर एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद किसी भी तरीके का कोई पेमेंट करने की नीड बिल्कुल नहीं होती है। सो, इसी अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। This is Barkha Gupta, your IP educator for class 11th। और आज की इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज की इस वीडियो में हम एक्सरसाइजेस को डिस्कस करने वाले हैं, मतलब एनसीईआरटी सॉल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। कौन से चैप्टर के? Chapter number 6 introduction to numpy, जो कि हम फिनिश कर चुके हैं, जिसके सारे वीडियो लेक्चर्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में पड़े हुए हैं, आप वहां से देख सकते हो। क्यों? क्योंकि ये जो पार्ट आज हम डिस्कस करने वाले हैं ना, एक्सरसाइज या एनसीईआरटी सॉल्यूशंस जो आपके चैप्टर के बाद होता है, कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बार बार मैंने ये चीज़ कही है, क्यों? क्योंकि इस चैप्टर से किस तरीके से क्वेश्चन आना है, कैसे क्वेश्चन आंसर्स बनना है, क्या प्रैक्टिकल क्वेश्चन होना है, वो सब हमें इसी से तो पता चलता है ना, ठीक है। सो इसलिए आज का जो वीडियो है बहुत स्पेशल होने वाला है, इसे बहुत ध्यान से समझना है। यदि सारे वीडियो लेक्चर्स देखे हैं, चैप्टर अच्छे से पढ़ा है, प्रैक्टिकल्स किए हैं, तो आपको इनके आंसर्स खुद से बन जाने हैं, ठीक है। या फिर डाउट होगा कुछ तो वो भी सॉल्व हो जाना है। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज को। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है आपकी एक्सरसाइज में दिया हुआ है, that is what is NumPy, how to install it. This is the basic question कि NumPy लाइब्रेरी का जब इंट्रोडक्शन हमने पढ़ना शुरू किया था, तभी हमने सबसे पहली वाली वीडियो में ही इसे डिस्कस किया था कि NumPy क्या होता है और कैसे आप इसे इंस्टॉल करते हो। तो इसके इंस्टॉलेशन की भी एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाई हुई है, है ना। सो होप आपने देखी भी होगी। तो NumPy का क्या फुल फॉर्म है, पहले तो हम ये डिस्कस कर लें। NumPy का फुल फॉर्म है न्यूमेरिकल पाइथन। क्या है? Numerical Python library. It is installed using command pip install numpy. जो कमांड, जिस कमांड का यूज करके आप इसे इंस्टॉल करते हो वो ये कमांड होती है। अब न्यूमेरिकल पाइथन मतलब बेसिकली जो न्यूमेरिकल डेटा होता है, ठीक है, न्यूमेरिकल डेटा को मैनेज करने के लिए, न्यूमेरिकल डेटा एनालिसिस के लिए जिस लाइब्रेरी का पाइथन में यूज किया जाता है तो वो होती है NumPy लाइब्रेरी, ठीक है। अब ये आपने देखा कि किस तरीके से हमने न्यूमेरिकल डेटा पर एनालिसिस किया, किस तरीके से फंक्शंस को परफॉर्म किया, जो पहले से इस लाइब्रेरी में बिल्ट इन फंक्शंस थे उनका यूज करके कैसे हमने हमारे टास्क को ईजी किया, है ना। सो वो सारी चीज बेसिकली हमने इस चैप्टर में पढ़ी। सो NumPy लाइब्रेरी का फुल फॉर्म आपको समझ में आ गया कि पाइथन की एक मोस्ट पॉपुलर लाइब्रेरी है जो कि न्यूमेरिकल डेटा पर बेस्ड है। Okay, now it is installed using command. अब यदि इसको आपको इंस्टॉल करना है, वैसे तो एडवांस पाइथन के जो सॉफ्टवेयर्स आते हैं जैसे एनाकोंडा सॉफ्टवेयर की हम बात कर रहे हैं, स्पाइडर आईडी, जुपिटर नोटबुक, तो वहां पे ये लाइब्रेरीज पहले से इंस्टॉल्ड आती है, बस आपको इनको इंपोर्ट करना होता है, ठीक है। लेकिन यदि आपको, आप डिफॉल्ट सी पाइथन का यूज कर रहे हो, जो पाइथन का बेसिक सॉफ्टवेयर है, ठीक है, पाइथन का आइडियली यदि आप यूज कर रहे हो, इंटरप्रेटर यूज कर रहे हो, तो वहां पे आपको इसको इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ती है, जिसको हम इंस्टॉल करते हैं पिप पैकेज की मदद से।
ठीक है, किसकी मदद से इंस्टॉल करते हैं? पिप पैकेज की मदद से। पिप पैकेज के अंदर ही आपको ये सारी लाइब्रेरीज मिलती हैं, वहीं से आप इन्हें इंस्टॉल करते हो। जैसे numpy लाइब्रेरी हो गई, ट्वेल्थ क्लास में आओगे तो आप pandas library, matplotlib library के बारे में पढ़ोगे। ओके, सो वो सारी लाइब्रेरीज को आप पिप पैकेज की मदद से इंस्टॉल कर सकते हो। सो उसके लिए जो कमांड होती है वो पिप इंस्टॉल numpy होती है। ठीक है, जैसे ही आप ये कमांड लिखते हो सी प्रॉम्प्ट पे, तो लिखने के बाद में कुछ कोड रन होता है, सारे इसके फाइल्स, लाइब्रेरीज वगैरह सारी चीजें इंस्टॉल होती हैं। इंस्टॉल होने के बाद सक्सेसफुली डाउनलोडेड जैसा मैसेज आ जाता है, इट मींस कि आपके सिस्टम में numpy लाइब्रेरी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई। अब आप इसके जो बिल्ट इन फंक्शन है उनको यूज कर सकते हो। फाइन, सो इतना अच्छे से समझ में आ गया कि यदि क्वेश्चन आता है what is numpy, how to install it, तो क्या लिख कर आना है। वैसे ये क्वेश्चन आपसे एक या दो मार्क्स में ही पूछेंगे। Okay, now next, what is an array and how it is different from list. क्या क्वेश्चन है अब नेक्स्ट कि एरे क्या होता है, एरे की डेफिनेशन लिखना है और कैसे ये लिस्ट से डिफरेंट है। ठीक है, now what is the name of built in arrays class in NumPy. NumPy में जो आप बिल्ट इन एरेज क्रिएट करते हो उनको हम किन किन नाम से जानते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे तीन क्वेश्चंस आपसे पूछे हुए हैं। अब इस क्वेश्चन को ना बहुत ध्यान से समझना क्योंकि कहीं ना कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब जब मैंने इसके वीडियोस लेक्चर्स पढ़वाए हैं इस चैप्टर के, तो मैंने आपको ये चीज़ क्लियर किया था कि आपके एग्जाम में 110% ये क्वेश्चन छप चुका है कि write the difference between array and list. Array और लिस्ट के बीच में डिफरेंस आएगा ही आपके एग्जाम में। ठीक है, तो वही देखो सेकंड क्वेश्चन के फॉर्म में आपकी बुक में भी दिया हुआ है। फाइन, तो एरे क्या होता है? एरे एक ऐसा हम बोल सकते हैं कि कलेक्शन होता है एलिमेंट का, जिसमें क्या होते हैं, सारे एलिमेंट सेम टाइप के होते हैं। सेम टाइप के मतलब सेम डेटा टाइप के होते हैं। या तो एरे में सारे एलिमेंट कैरेक्टर जैसे होंगे, या इंटीजर जैसे होंगे, या फ्लोट जैसे होंगे। मतलब अलग अलग डेटा टाइप को कौन सपोर्ट करता है? लिस्ट सपोर्ट करता है। लेकिन सेम डेटा टाइप की जो लिस्ट है, सेम डेटा टाइप के जो एलिमेंट्स हैं, उनको कौन सपोर्ट करता है? एरे सपोर्ट करता है। ठीक है, और जिसको हम कहाँ क्रिएट करते हैं, जिसको हम numpy लाइब्रेरी में numpy array के फॉर्म में क्रिएट करते हैं। ठीक है, अब ये एरे कितने टाइप के हो सकते हैं? एरे आप वन डायमेंशनल भी क्रिएट कर सकते हो एक सीक्वेंस में, टू डायमेंशनल भी क्रिएट कर सकते हो रो कॉलम टेबल के फॉर्म में। ठीक है, थ्री डायमेंशनल भी क्रिएट क्रिएट कर सकते हो, मल्टी डायमेंशनल एरे भी आप क्रिएट कर सकते हो जिसे हम एन डायमेंशनल कहते हैं। सो, इसीलिए numpy लाइब्रेरी में आप एन डायमेंशनल तक एरे क्रिएट कर सकते हो। दैट्स वाई इसे हम क्या कहते हैं, एन डी एरे के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, और भी डिफरेंसेस होते हैं, बट जो बेसिक डिफरेंस है एरे लिस्ट में वो ये है कि array store all the elements of same data type but list store all the elements of different data type और सेम डेटा टाइप दोनों स्टोर करता है। मतलब एरे जो है वो होमोजीनियस डेटा टाइप होता है, होमोजीनियस एलिमेंट को स्टोर करता है, और लिस्ट जो है वो होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस दोनों टाइप के डेटा टाइप को वैल्यूज को स्टोर करती है। ठीक है, ये चीज अच्छे से समझ में आई। सो, यहाँ पर डेफिनेशन यदि आएगी तो क्या लिखोगे, a numpy array is a table of elements. NumPy array क्या है? Table of elements, usually numbers All of the same type, numbers कैसे होंगे? सारे सेम टाइप के होंगे। Indexed by tuple of integers, numpy arrays are also called ND arrays. अब हर एक एलिमेंट जो अरे में स्टोर है उसे हम उसके इंडेक्स से स्पेसिफाई करते हैं, रिफर करते हैं। सपोज ये एक एरे है, यहाँ पे आपने कोई नंबर स्टोर करवा दिया, ठीक है, ये आपके फोर एलिमेंट की अरे हो गई, ये फोर एलिमेंट की एक अरे है। यदि आपको टेन को एक्सेस करना है तो हमेशा एरे में जीरो इंडेक्सिंग होती है, तो ये जीरोथ इंडेक्स पे सेव होगा, ये नंबर वन इंडेक्स पे होगा, ये टू पे होगा, ये थ्री पे होगा। तो ये हो गए क्या, ये हो गए इसके इंडेक्स। ओके, समझ में आया? तो अरे के एलिमेंट को यदि आपको एक्सेस करना है, सपोज ये एक ए नाम की अरे है, तो ए ऑफ जीरो पे आपको मिलेगा टेन, ए ऑफ वन पे मिलेगा आपको ट्वेंटी एलिमेंट, ठीक है। इस तरीके से जीरो वन टू थ्री पे आपको ये एलिमेंट प्लेस्ड मिलेंगे। सो जीरो वन टू थ्री क्या हो गया, इंडेक्सिंग हो गया। Fine. So the ND arrays can be one dimensional, two dimensional और थ्री डायमेंशनल। तो अरे क्या हो सकती है, वन डायमेंशनल भी, टू डायमेंशनल भी, मल्टी डायमेंशनल भी हो सकती है। अब बारी आती है इसके डिफरेंस की। यहाँ तो हमने एरे की डेफिनेशन देखी और numpy जो लाइब्रेरी है उसमें कितने टाइप की आप एरे क्रिएट कर सकते हो वो देखा। Now difference between numpy array and list, ये क्वेश्चन अलग से भी पूछ सकते हैं आपसे, दो नंबर, तीन नंबर में, चार नंबर में भी, कि what are the difference between array and list, तो आपको आना चाहिए। वैसे ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं वीडियो लेक्चर्स में। Okay, so Python list and numpy array, इन दोनों में क्या डिफरेंस है? सबसे पहला डिफरेंस कि लिस्ट कैन बी होमोजीनियस और हेटेरोजीनियस। लिस्ट के अंदर जो डेटा होता है वो होमोजीनियस मतलब एक जैसा भी हो सकता है या डिफरेंट डिफरेंट डेटा टाइप का भी हो सकता है। So all the elements can be और सेम और अ different type. Now the numpy arrays are homogeneous only, that is all the elements of same type. ठीक है, element wise operations are not possible on list. List पे यदि एलिमेंट वाइज ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है तो वो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि लिस्ट में एलिमेंट अलग-अलग भी हो सकते हैं। सपोज एक लिस्ट है जिसमें आपने इंटीजर नंबर स्टोर करवाए, दूसरी लिस्ट है जिसमें आपने कैरेक्टर स्टोर करवाए। अब इन दोनों लिस्ट को यदि आपको प्लस करवाना है, माइनस करवाना है, इंटू करवाना है, डिवीजन करवाना है, तो कैसे करवाओगे? नंबर और स्ट्रिंग या कैरेक्टर जो है उनके बीच में प्लस माइनस इंटू डिवीजन तो नहीं होता ना। So element wise operation is not possible. और यहाँ पे एलिमेंट वाइज ऑपरेशन जो होता है वो एनडी अरेज में पॉसिबल होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सेम टाइप की एरेज होनी चाहिए, सेम टाइप की एरे होगी जिसमें सेम सेम टाइप के एलिमेंट्स होंगे, तो उन्हें आप ऐड सब्ट्रैक्ट एलिमेंट वाइज जो भी ऑपरेशंस है वो करवा सकते हो। और ऑपरेशंस हमने देखे भी हैं, है ना। हमने क्या देखा था, अरिथमेटिक ऑपरेशंस देखे थे, ट्रांसपोज देखा था, सॉर्टिंग देखा था, स्टेटिस्टिकल ऑपरेशंस भी देखे थे, किस तरीके से दो एरेज पे परफॉर्म किए गए थे। Element of list need to not be continuous in memory. देखो लिस्ट के जो एलिमेंट होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। हो सकता है एक लिस्ट में नंबर हो, स्ट्रिंग हो, डेसिमल नंबर हो, तो ये जो नंबर, जो लिस्ट के एलिमेंट है वो मेमोरी में एक ही जगह पर जाकर स्टोर हो, इट इज नॉट पॉसिबल। तो एलिमेंट जो होते हैं लिस्ट के वो नॉन कॉन्टीन्यूअस होते हैं, मतलब मेमोरी में कॉन्टीन्यूअस स्पेस में स्टोर नहीं होते हैं। लेकिन एरे के एलिमेंट क्योंकि सेम टाइप के होते हैं, कैसे होते हैं, सेम टाइप के होते हैं, इसलिए मेमोरी में इनको एलोकेशन जो मिलता है, मेमोरी में जो स्पेस मिलती है वो एक कॉन्टीन्यूअस स्पेस मिलती है जहां से आप इसे इजीली एक्सेस कर सकते हो इनकी इंडेक्स वैल्यू के साथ। So NumPy array elements are stored in continuous memory allocation. Okay, list is a core data type of Python. Python का यदि कोर डेटा टाइप की बात की जाए, मतलब जो डेटा टाइप हमने पढ़े थे पाइथन के फर्स्ट चैप्टर में, पाइथन का जो ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ पाइथन पढ़ा था उसमें हमने डेटा टाइप पढ़े थे, तो उस डेटा टाइप में हमने क्या देखा था कि लिस्ट, डिक्शनरी, टपल ये एक टाइप के डेटा टाइप होते हैं, इंटीजर, फ्लोट, डेसिमल के अलावा भी। तो यहाँ पे लिस्ट क्या हो गया, एक कोर डेटा टाइप है पाइथन का। It is a part of Python and no separate library is needed to use it, जिसके लिए एक अलग से लाइब्रेरी की जरूरत नहीं होती है। लेकिन एरेज क्या है, जो एनडी अरेज है, numpy arrays है, are not a part of core Python. ये कोई कोर पाइथन का डेटा टाइप नहीं है। In order to use we need to install NumPy library. यदि आपको एनडी अरेज को यूज करना है तो इसके लिए हमें numpy लाइब्रेरी को इंस्टॉल या इंपोर्ट करने की नीड होती है एज ए लाइब्रेरी। सो ये डिफरेंसेस अच्छे से समझ में आ गए, क्या डिफरेंसेस हैं, ठीक है। यहाँ पे डिफरेंट टाइप का डेटा होता है या सेम टाइप का डेटा होता है, इसी की वजह से या नॉन कंटीन्यूअस मेमोरी एलोकेशन होता है या कंटीन्यूअस मेमोरी एलोकेशन होता है, ठीक है। यहाँ एलिमेंट वाइज ऑपरेशन आप परफॉर्म नहीं कर सकते हो क्योंकि अलग-अलग डेटा टाइप होते हैं। यहाँ पे आप एलिमेंट वाइज ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो क्योंकि सेम डेटा टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, है ना। ये पाइथन का एक डेटा टाइप है, ये पाइथन की एक लाइब्रेरी है। बस ये चार डिफरेंस है जो आपको याद कर लेना है और होप अब आपको याद भी हो गए होंगे। फाइन, आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 3, what do you understand by rank of ND array? ND array की रैंक किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं रैंक? अब देखो, वन डायमेंशनल अरे में तो एक सीक्वेंस में डेटा सेव होता है, ये आपकी वन डी अरे हो गई, ठीक है। टू डायमेंशनल अरे की बात करते हैं तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं रो कॉलम में डेटा होता है, कुछ टेबुलर फॉर्मेट में होता है, जिसके लिए हम क्या बोलते हैं इसमें कि एक्सिस को हमने डिफाइन कर दिया कि ये रो है तो इसको हमने डिफाइन कर दिया एक्सिस इक्वल्स टू जीरो, ये कॉलम है तो इसके लिए हमने डिफाइन कर दिया एक्सिस इक्वल्स टू वन, ठीक है। ऐसे थ्री डी अरे आएगी तो तीन डायमेंशनल आ जाएगी। तो यहाँ पे जो रैंक है एनडी अरे की, उसको किसमें मेजर किया जाता है, उसको कैसे समझते हो आप? तो उसे हम समझते हैं नंबर ऑफ एक्सिस के फॉर्म में कि किसी एनडी अरे में कितने नंबर ऑफ एक्सिस है वही उसकी रैंक कहलाती है। जैसे हम यहाँ पे टू डी अरे की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे दो एक्सेसेस हैं, ठीक है, तो एक्सिस के बिहाफ पे आप इसको डिफाइन कर रहे हो, है ना, एरेस को। तो यहाँ पे रैंक को कैसे मेजर किया जाता है, रैंक को कैसे समझा जाता है कि एरे में कितनी नंबर ऑफ एक्सेसेस हैं। फाइन, ये चीज समझ में आ गई अच्छे से। Now create the following NumPy array. अब देखो अभी तक तो कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही देखे हमने थ-, तीन। अब फोर्थ क्वेश्चन है, अब यहाँ पे आपको कुछ कोड लिखना है, ठीक है, कुछ कंडीशन दी हुई है आपको कि आपको numpy array क्रिएट करनी है। कैसे क्रिएट करनी है, कितने बाय कितने की क्रिएट करनी है, कौन सी क्रिएट करनी है, है ना, कौन से फंक्शन का यूज करना है, सब अब आपको डिफाइन करना है। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें, अब वन डी अरे, आपको एक वन डी अरे क्रिएट करनी है called zeros having 10 element and all the element are set to zeros। देखो एक वन डी अरे क्रिएट करनी है जिसका नाम जीरोस होगा। समझ में आया? जीरोस नाम की एक वन डी अरे क्रिएट करनी है जिसमें सारे एलिमेंट, कितने एलिमेंट? सारे मतलब दस, दस एलिमेंट होना चाहिए और दस एलिमेंट ही क्या होंगे? जीरो से इनिशिएटेड होंगे। तो अब मैंने numpy array क्रिएट करने के लिए बहुत सारे तरीके बताए थे आपको। पहला हमने देखा था अरे फंक्शन, अरे फंक्शन में डी टाइप का यूज किया था, जीरोस फंक्शन देखा था, वंस फंक्शन देखा था, अरेंज फंक्शन देखा था। तो चार से पांच तरीके हमने अरे फंक्शन, numpy array को क्रिएट करने के लिए देखे थे। तो यहाँ पे आपको जीरोस की अरे क्रिएट करनी है, मतलब वो एलिमेंट किसी एरे के वो सारे एलिमेंट जो जीरो हो, जीरो से इनिशिएटेड हो, तो उसके लिए हमें किस फंक्शन का यूज करना है? जीरोस फंक्शन का यूज कर लेना है। और यहाँ पे अरे का नाम भी जो क्रिएट करना है वो भी जीरोस ही होना चाहिए। वेल ऐसा होता नहीं है, ठीक है, बट यहाँ पे इन्होंने क्योंकि इंडिकेशन के लिए ये बताया हुआ है ताकि इजीली अंडरस्टैंडेबल हो सके कि एरे जीरोस की, इसलिए जीरोस नाम दिया हुआ है। आप कोई भी फंक्शन का नाम एज ए वेरिएबल नाम या एरे नाम यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। चाहो तो आप जीरो लिख लो, पर zeros as it is function एक, तो वो नहीं कर सकते हम, राइट। चलो तो देखो यहाँ पे हमने क्या किया, पाइथन इंटरप्रेटर पे, जहां पे जिस भी सॉफ्टवेयर का आप यूज करोगे, स्पाइडर का, जुपिटर का, सी पाइथन का, जिसका भी आप प्रैक्टिकल करते हो, आप रन करके देखना। जीरोस नाम का हमने एक एरे क्रिएट किया। कैसे क्रिएट करना है, इसके सारे वैल्यूज जीरो जीरो होना चाहिए, तो उसके लिए हमने एनपी डॉट जीरोस फंक्शन का यूज कर लिया और ब्रैकेट में हमने पास कर दिया टेन कि कितने एलिमेंट होना चाहिए इस वन डी एरे में, टेन एलिमेंट होना चाहिए। तो अब जैसे ही आप इसको रन करोगे तो आपको क्या दिखेगा, एक एरे दिखेगी जीरोस नाम की। क्या दिखेगी आपको, एक एरे दिखेगी जीरोस नाम की, और उस जीरोस एरे में आपको जीरो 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 टेन टाइम्स आपको जीरो शो होगा। समझ में आया? Two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। तो टेन टाइम्स आपको क्या दिखेगा, जीरोस की एक एरे क्रिएटेड दिखेगी, one dimensional array by using zeros function. सारे एलिमेंट इसके जीरो से इनिशिएटेड होंगे। नेक्स्ट देखो, अब one D array called vowels. अब वॉवेल्स नाम से आपको एक एरे बनानी है। हाँ ओके, इस नाम से हम बना सकते हैं एरे वॉवेल्स नाम से, having the element A E I O U. अब इस एरे में देखो सारे एलिमेंट कैरेक्टर टाइप के होंगे, A E I O U, five vowels होते हैं, तो वॉवेल्स की हमें एक एरे क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे आप एरे फंक्शन का यूज कर सकते हो, ठीक है। So vowels equals to NP dot array function का यूज किया और हमने इसमें एक लिस्ट प्रोवाइड कर दी ए ई आई ओ यू नाम की, और इस लिस्ट से, इस लिस्ट को जैसे ही आपने पास किया एरे फंक्शन में, तो वॉवेल्स नाम की एक एरे क्रिएट हो गई। तो जब आप रन करोगे इसको तो आपको कुछ इस तरीके से एलिमेंट शो होना है, ए ई आई ओ और यू, ये आपके एलिमेंट होंगे एरे के। तो वॉवेल्स नाम की एक एरे क्रिएट हुई। ध्यान रखना इन एरेस को, आगे इन पर बेस्ड क्वेश्चंस करना है हमें कि जीरोस एरे में सारे टेन जीरोस एलिमेंट है, वॉवेल्स में पांच वॉवेल हैं, ठीक है। A two D array called ones having two rows and five कॉलम्स। देखो एक टू डी अरे क्रिएट करनी है किस नाम से, वंस नाम से। अब वंस नाम का फंक्शन भी होता है, सेम नाम से आप एरे क्रिएट करोगे, फाइन, फिर से एरर आनी है, ध्यान रखना है, इसलिए वन नाम से क्रिएट करना, ये प्रैक्टिकल की बात है। बाकी यहाँ तो हम थ्योरेटिकली चीज समझ रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज आपको क्लियर है ना अच्छे से कि किसी कीवर्ड के नाम से, किसी फंक्शन के नाम से आप एज इट इज वेरिएबल का या एरे का नाम नहीं क्रिएट कर सकते हो, है ना। So a two D array called ones, ones नाम की एक टू डी अरे क्रिएट करना है जिसमें कितने रो और कितने कॉलम हो गए, टू रो और फाइव कॉलम होंगे। And all the elements are set to one, और सारे एलिमेंट वन से सेट हो जाने हैं। जैसे यहाँ पे सारे एलिमेंट जीरो से सेट कैसे हुए थे, जब हमने जीरोस फंक्शन का यूज किया, तो यहाँ पे हम यूज कर लेंगे वंस फंक्शन का जिसमें सारे एलिमेंट वन वन होंगे, और वो एरे टू डी अरे होगी जिसमें दो रो पांच कॉलम होंगे, मतलब टोटल टेन एलिमेंट्स होंगे। और डेटा टाइप कैसा होगा, इंट। क्यों लिखा है यहाँ पे डेटा टाइप इंट जैसा होगा, क्योंकि डिफॉल्ट जो एरे क्रिएट होती है वो फ्लोट टाइप की होती है, मतलब one point one point one point में क्रिएट हो जाएगी, है ना। तो इसलिए यहाँ पे हमने डी टाइप मेंशन कर दिया इंट। समझ में आया? तो उसको कैसे क्रिएट करना है, देखो वंस नाम की हमने एक एरे क्रिएट किया, is equals to np dot ones function का यूज किया। अब आपको कितने बाय कितने की एरे क्रिएट करना है, टू रो फाइव कॉलम की। तो यहाँ हमने शेप उसका, अ, ऐसे पैरामीटर स्पेसिफाई किया कि टू रो फाइव कॉलम की ये हो गया शेप, इस, इस साइज की हमें एक एरे क्रिएट करना है, कॉमा। अब ये जो एरे क्रिएट होगी उसमें सारे वंस होंगे क्योंकि वंस फंक्शन का यूज कर रहे हो, जो वन होंगे वो इंटीजर टाइप के होंगे। तो यहाँ पे कैसी एरे क्रिएट होना है, एक वंस नाम की एरे क्रिएट होगी जिसमें टू रो होंगी और फाइव कॉलम होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, कुछ इस तरीके से एक आपकी टू डायमेंशनल एरे क्रिएट होगी। यदि आप यहाँ पे डी टाइप इंट नहीं लिखते हैं, मेंशन नहीं करते हैं, तो कुछ वन पॉइंट में ऐसे एरे क्रिएट होती। समझ में आया? क्योंकि डिफॉल्ट टाइप फ्लोट होता है। तो ये अच्छे से समझ में आ गए तीनों आंसर के किस तरीके से एरे क्रिएट करना है। जीरो फंक्शन का यूज किया, एरे फंक्शन का यूज किया, वंस फंक्शन का यूज किया। ये कौन से टॉपिक से रिलेटेड है क्वेश्चन, ये किस टॉपिक से रिलेटेड है, other way to creating numpy array, जो सेकंड थर्ड टॉपिक हमने पढ़ा था ना आपकी इस चैप्टर का, जिसमें अदर वेज देखी थी हमने, प्रैक्टिकल भी देखा था, बिल्कुल उसी पर बेस्ड है ये क्वेश्चन। ओके, देखो कैसे पूछा हुआ है। फाइन, अब जरूरी नहीं है कि एग्जाम में ऐसे कैसे ही आ जाए क्वेश्चन, आ भी सकता है, बट ऐसा भी हो सकता है कि आपको ये कोड दे दिया हो और पूछा जाए कि ये कोड का क्या काम है बताओ, है ना। तो यहाँ पे देखो कोड लिखने को दिया है, क्वेश्चन आपको गिवन है, हो सकता है कोड गिवन दे दे, क्वेश्चन आपको लिखना पड़ जाए कि इस, इस कोड का क्या मतलब है, what is the meaning of this code, इससे क्या क्रिएट हो रहा है, कैसी एरे क्रिएट हो रही है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, राइट। नाउ तो तीन एरे हमने यहाँ पे क्रिएट करी, जीरोस, वंस एंड वॉवल्स वाली एरे। ओके, आगे बढ़े, डी वाले क्वेश्चन पे देखते हैं। Use nested Python list to create two D array called M I array one. अब आपको नेस्टेड पाइथन लिस्ट का यूज करना है, ठीक है। अब लिस्ट नेस्टेड भी होती है, जब एक लिस्ट के एक एलिमेंट में फिर से लिस्ट हो जाती है, है ना, किसी लिस्ट के एलिमेंट में फिर से लिस्ट लिस्ट होती है क्रिएट, तो हम उसे क्या बोलते हैं, nested list. A list in another list is known as nested list. तो आपको टू डी अरे क्रिएट करना होती है तो टू डी अरे हम नेस्टेड लिस्ट से ही क्रिएट करते हैं, ये क्लियर है ना आपको।
अब उस अरे का नाम क्या होगा, माई एरे वन, जिसमें थ्री रो थ्री कॉलम होंगे। क्या होंगे, थ्री रो थ्री कॉलम, मतलब total six element. And store the following data. और उसमें थ्री रो थ्री कॉलम में आपको ये डेटा स्टोर करना है। देखो नेस्टेड लिस्ट का यूज करना है तो किस फंक्शन का यूज करेंगे हम, यहाँ एरे फंक्शन का यूज कर लेते हैं, जिसमें आप ये लिस्ट के फॉर्म में, ये पहली लिस्ट हो गई, ये दूसरी लिस्ट हो गई, तीसरी लिस्ट हो गई, एक नेस्टेड लिस्ट में आप ये डेटा प्रोवाइड करोगे। तो कैसे क्रिएट करना है, माई एरे वन नाम से हमने एक एरे क्रिएट करा, equals to N P dot array function का यूज किया। यहाँ पे देखो आपने तीन लिस्ट प्रोवाइड की हुई है एक लिस्ट में, ये दिख रहा है आपको, ठीक है, ये तीन लिस्ट हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दी। So this is called nested list. और इनसे जो एरे क्रिएट होगी उसका नाम है माई एरे वन। वो इस तरीके की दिखेगी आपको। कैसे दिखेगी माई एरे वन? जब आप इसको रन करोगे, आप प्रिंट करवाओगे माई एरे वन को, तो आपकी ये एरे प्रिंट हो जानी है कुछ इस तरीके से, that is my array one, जिसमें तीन रो होंगे, तीन कॉलम होंगे। Okay, E a two D array called my array two. अब एक और आपको टू डी एरे बनानी है माई एरे टू नाम से, यूजिंग अ रेंज फंक्शन। कौन से फंक्शन का यूज करके? अ रेंज फंक्शन का, having three row and five column, जिसमें तीन रो होंगी, फाइव कॉलम होंगे। अ रेंज फंक्शन का यूज हमने पढ़ा था, जैसे फॉर लूप में रेंज फंक्शन होता है, वैसे यहाँ पे हम अ रेंज फंक्शन का यूज करेंगे, जिसमें start value end value specify करेंगे कि आपकी जो एरे है वो कहाँ से कहाँ तक क्रिएट हो, कितने नंबर्स को छोड़ छोड़ के स्कीप नंबर भी आप प्रोवाइड कर सकते हो, स्टेप भी प्रोवाइड कर सकते हो कि कितने स्टेप से आगे बढ़े नंबर क्रिएट हो। लास्ट वैल्यू हमेशा जो होती है एंड वैल्यू वो स्कीप होती है, उसके पहले तक ही नंबर प्रिंट होते हैं। ये अरेंज फंक्शन का काम होता है, ये हमें अच्छे से क्लियर है, है ना। नाउ तो यहाँ पे अरेंज फंक्शन का यूज करके आपको माई अरे टू बनाना है, जिसमें तीन रो होगी, पांच कॉलम होंगे, और विद स्टार्ट वैल्यू फोर। कहां से स्टार्ट होगी वैल्यू? अरेंज फंक्शन में जो वैल्यू स्टार्ट होगी क्रिएट होना अरे, वो फोर से स्टार्ट होगी, स्टेप साइज भी फोर होगा, और डिफॉल्ट जो टाइप होगा एरे का वो होगा फ्लोट। कैसा होगा? फ्लोट। तो यहाँ पे देखो स्टार्ट वैल्यू फोर है, एंड वैल्यू आप अपने अकॉर्डिंग स्पेसिफाई कर सकते हो। स्टेप जो है वो फोर, मतलब फोर के बाद फोर फोर के डिफरेंसेस से आपकी एरे क्रिएट होगी। ये चीज समझ में आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमने क्या लिखा, माई एरे, क्या लिखा, माई एरे टू, एक आपने एरे क्रिएट किया, किस फंक्शन का यूज किया, arange function, np dot arange function. ये हो गई आपकी स्टार्ट वैल्यू फोर, एंड वैल्यू आपने स्पेसिफाई करी सिक्सटी फोर। ओके, ये यहां तक वैल्यूज जाए, क्यों? क्योंकि three row five column create करना है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, पंद्रह एलिमेंट तो होना चाहिए ना इस अरेंज फंक्शन में क्रिएटेड। अरेंज फंक्शन से जो एरे क्रिएट होगी उसमें कम से कम पंद्रह एलिमेंट होने चाहिए जो इन रो कॉलम में डिवाइड हो सके, है ना। और फोर फोर स्टेप से आगे बढ़ना है। तो ये हो गई आपकी स्टार्ट वैल्यू, ये हो गई आपकी एंड वैल्यू, और ये हो गई आपकी स्टेप।
कॉमा लगा के हमने स्पेसिफाई किया कि कैसे एलिमेंट होना चाहिए फ्लोट टाइप के, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि डी टाइप एस फ्लोट, तो कॉमा लगा के हमने फ्लोट टाइप भी स्पेसिफाई कर दिया। तो अरेंज फंक्शन से क्या होगा, एक वन डायमेंशनल अरे क्रिएट होगी। क्या क्रिएट होगी, एक one dimensional array, four point, फिर फोर का डिफरेंस आया एट पॉइंट, फिर फोर का डिफरेंस आया ट्वेल्व पॉइंट, ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे नंबर, ठीक है, समझ में आया। और कहां तक क्रिएट होंगे, सिक्सटी पॉइंट तक क्रिएट होंगे, क्योंकि इसके बाद सिक्सटी फोर पॉइंट आएगा, लास्ट नंबर क्या होता है, एक्सक्लूड हो जाता है। तो ऐसे एक अरे क्रिएट होगी फ्लोट नंबर की। अब इससे आपको क्रिएट करना है क्या, इससे आपको क्रिएट करना है थ्री क्रॉस फाइव की एक एरे जिसमें ये सारे एलिमेंट होंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ यूज कर लिया कौन सा फंक्शन, रीशेप फंक्शन। बहुत ध्यान से समझो, रीशेप फंक्शन का क्या काम होता है, किसी एरे को रीशेप करना किसी फॉर्म में, मतलब वन डायमेंशनल से यदि टू डायमेंशनल अरे आपको क्रिएट करना है तो एलिमेंट सेम होने चाहिए, टोटल नंबर ऑफ उतने ही एलिमेंट से आप एरे क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर जो एरे क्रिएट होगी थ्री रो की, मतलब four point, eight point, twelve point, उसके बाद क्या आएगा four, twenty four point something like कुछ इस तरीके से एरे आपकी सिक्सटीन पॉइंट, फिर ट्वेंटी फोर पॉइंट, ऐसी आपकी तीन रो वाली और फाइव कॉलम वाली एरे क्रिएट होगी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और यही सारे एलिमेंट उसमें प्लेस्ड होंगे। तो कोड क्लियर है ना अच्छे से, फाइन, कैसे लिखा हुआ है, अरेंज फंक्शन कैसे काम कर रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Now question number five, using the arrays created in question number four. देखो क्वेश्चन नंबर फोर में हमने देखा कि अलग-अलग तरीके से आप कैसे एरे क्रिएट करते हो, numpy array. जीरोस फंक्शन का यूज करके देखा, वंस फंक्शन का यूज किया, वोवेल के नाम की एक अरे क्रिएट करी, my array one and my array two भी आपने क्रिएट किया, माई अरे टू में अरेंज का यूज किया, माई अरे वन में आपने अरे फंक्शन का यूज किया, टू डायमेंशनल अरे भी क्रिएट किया, नेस्टेड लिस्ट से भी क्रिएट किया। तो सारे तरीके हमने क्वेश्चन नंबर फोर में देख लिए हैं और कौन-कौन सी अरे क्रिएट करी वो भी हमें याद हो गई। Okay, now write numpy command for the following. अब उन एरेज के लिए आपको कुछ numpy कमांड लिखनी है। जैसे पहला आपको क्वेश्चन पूछा है, find the dimension, shape, size and data type of items and item size of array zeros, vowels, ones, my array and my array two. देख लो क्या पूछा है अब यहाँ पे कि आपको एट्रीब्यूट्स को यूज करना है, प्रॉपर्टीज को यूज करना है। जो एरेज हमने क्रिएट करी अभी, कौन कौन सी एरे क्रिएट करी हमने, zeros array, vowels array, ones, my array one, my array two. In array पे आपको अब एट्रीब्यूट अप्लाई करने हैं। कौन कौन से attribute, dimension, shape, size, data type, item size. इन एट्रीब्यूट्स का यूज करना है ताकि आप क्या पता कर सको कि जीरोस अरे का क्या शेप है, क्या साइज है, क्या आइटम साइज है। इसी तरीके से यदि माई अरे वन की बात करते हैं तो माई अरे वन पे शेप, साइज, डेटा टाइप कैसा है, तो उसके लिए हम डॉट लगा के इन एट्रीब्यूट का यूज करते हैं। तो कैसे यूज करना है, आपको क्या कोड लिखना है, तो देखो कोड क्या लिखा है। पहले बात कर लेते हैं हम शेप की। तो शेप एट्रीब्यूट क्या रिटर्न करता है आपको, अरे का शेप रिटर्न करता है। कैसे रिटर्न करता है, ब्रैकेट में, ठीक है। अब इस ब्रैकेट में यदि आपकी अरे वन डायमेंशनल है तो वन कॉमा करके रिटर्न होगा, यदि आपकी अरे टू डायमेंशनल है, सपोज थ्री क्रॉस फाइव की अरे है तो आपको थ्री कॉमा फाइव इस तरीके से पहले रो फिर कॉलम शो होगा, है ना। तो ये चीज आपको अच्छे से क्लियर है ना कि पहले हमने किसको देखा, यहाँ पर शेप एट्रीब्यूट को देख रहे हैं जिसको डॉट लगा के आप एक्सेस करते हो। यहाँ पे आता है अरे का नाम, अरे का नाम dot shape. So zeros dot shape, तो जीरोस डॉट शेप से क्या हुआ, जीरो वाली जो अरे थी जिसमें टेन एलिमेंट थे उसका आउटपुट आपको रिटर्न होगा कुछ इस तरीके से टेन, है ना। कॉलम तो है नहीं, one dimensional array. Vowels dot shape, पांच वोवेल थे तो कुछ ऐसे आपको आउटपुट रिटर्न होगा। वंस डॉट शेप, अब वंस डॉट शेप क्या था, टू डायमेंशनल अरे क्रिएट की थी या वन डायमेंशनल जैसी भी अरे क्रिएट की थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कॉमा लगा के आउटपुट आएगा। My array one, my array two, इस तरीके से डॉट शेप लिख के आप इसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। सो इन एट्रीब्यूट का यूज हम कर सकते हैं। साइज एट्रीब्यूट क्या रिटर्न करता है, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कि कितने एलिमेंट उसमें प्रेजेंट है। जीरोस डॉट साइज लिखा तो आपको टेन रिटर्न हुआ, वोवल डॉट साइज लिखा तो आपको फाइव रिटर्न हुआ, ठीक है। ऐसे ही आपने वंस डॉट साइज लिखा तो वन नाम में कितने थ्री क्रॉस फाइव की अरे थी तो फिफ्टीन एलिमेंट होंगे तो फिफ्टीन रिटर्न हुआ, है ना। सो साइज क्या रिटर्न कर रहा है, साइज आपको रिटर्न करता है total number of element present in the array, either in one dimensional और in two dimensional. Now zeros dot D type, अब जो डी टाइप है, डी टाइप आपको रिटर्न करता है attribute data type of item. जो एरे के अंदर एलिमेंट हैं सभी सेम टाइप के हैं, एरे सपोर्ट ही करता है सेम टाइप के एलिमेंट को, तो जो एरे में एलिमेंट है सेम टाइप के वो किस टाइप के हैं, इंटीजर है, फ्लोट है, स्ट्रिंग है, किस टाइप के हैं, तो वो हमें रिटर्न करता है डी टाइप एट्रीब्यूट। तो जीरोस डॉट डी टाइप लिखा तो वो कैसे आपको शो करेगा, फ्लोट थर्टी टू या फ्लोट सिक्सटी फोर। वॉवेल्स कैसे होंगे, यू यूनिकोड थर्टी टू में शो होगा, इंटीजर हमेशा यूनिकोड में शो होते हैं, है ना। वंस डॉट डी टाइप, तो वंस डॉट डी टाइप में सारे फ्लोट थे तो यहाँ पे आ जाने वाला है float thirty two. Clear. My array dot D type, my array dot D type में सारे एलिमेंट इंटीजर टाइप के थे तो इसका इसका आउटपुट आ जाना है इंट थर्टी टू बिट, है ना। सो ये चीज भी हम देख चुके हैं एट्रीब्यूट्स में प्रैक्टिकली। नेक्स्ट जो एट्रीब्यूट है यूज किया हुआ है वो है आइटम साइज। कौन सा? आइटम साइज। आइटम साइज क्या कर, रिटर्न करता है आपको कि एक जो आइटम है एरे में, सपोज एरे में दस एलिमेंट है, दस एलिमेंट में से एक जो एलिमेंट है उसने मेमोरी में कितना स्पेस लिया हुआ है, कितना स्पेस उसको मेमोरी का अलोकेट हुआ है इन बाइट्स। समझ में आया? इन बाइट्स। तो जीरोस डॉट आइटम साइज, अब जीरोस डॉट आइटम साइज जब आप लिखने वाले हो तो जीरोस कैसे हैं, इंटीजर टाइप के हैं सारे एलिमेंट, इंट थर्टी टू, फाइन। तो इंट थर्टी टू मतलब एक एलिमेंट थर्टी टू बिट ले रहा है, तो अब टोटल कितने एलिमेंट है, दस एलिमेंट है, ठीक है। तो दस में से एक एलिमेंट जो बाइट्स में कितना स्पेस लेगा ये हमें पता करना है। अब वन एट बिट मिलकर कितना बनाते हैं? वन बाइट बनाते हैं। ये सबको क्लियर है, ठीक है। तो एक एलिमेंट 32 बिट ले रहा है, तो आप इसको क्या कर दोगे? डिवाइड कर दोगे। डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा कि एक एलिमेंट 4 बाइट ले रहा है। किससे? 32 से। 32 डिवाइड बाय 8, तो 8 4 ज़ा 32, तो एक एलिमेंट कितना ले रहा है? 32 बाइट ले रहा है। तो ऐसे ही आपको हर एक एलिमेंट के बाइट में आंसर मिल जाने वाले हैं। समझ में आया? ये चीज भी हमने प्रैक्टिकली देखी है। तो जब मैंने एट्रीब्यूट पढ़ाया था उसमें मैंने ये सारे एट्रीब्यूट को बहुत डिटेल में अच्छे से समझाया है प्रैक्टिकल के साथ। यूज कैसे करना है एट्रीब्यूट को, फंक्शन को डॉट लगा के, ये आपको ध्यान रखना है बस। ओके, नाउ सेकंड देखते हैं आप, reshape the array ones to have all the 10 elements in a single row. अब देखो आपको क्या बोला है, रीशेप करना है वंस एरे को to have all 10 elements in a single row. Ones वाली जो एरे है उसमें जो 10 एलिमेंट है वो पूरे रीशेप हो जाए और एक सिंगल रो में आ जाए। वंस वाली एरे हमने टू डी अरे क्रिएट किया था, राइट? तो अब उसको आपको वन डायमेंशनल में कन्वर्ट करना है। तो वन डायमेंशनल में जब कन्वर्ट करना है तो हम रीशेप फंक्शन का यूज करते हैं। तो कौन सी एरे है? एरे का नाम है ones. So ones dot reshape, एक सिंगल डायमेंशन में कन्वर्ट करना है तो हमने ब्रैकेट में उसका शेप स्पेसिफाई कर दिया कि 10। ओके, टू क्रॉस फाइव की हमने वंस नाम की एक एरे क्रिएट की थी। कैसी एरे थी? कुछ इस तरीके से थी, दो ये थी और रो थी और 5 कॉलम थे। अब इसको आपको 10 एलिमेंट्स की एक वन डायमेंशनल अरे बनाना है, मतलब आपको कुछ इस तरीके से एक वन डायमेंशनल अरे क्रिएट करना है 10 एलिमेंट्स की, 5 6 7 8 9 10, ठीक है, 10 एलिमेंट्स की एक वन डायमेंशनल अरे बनाना है। तो इसको आपको क्या करना है? रीशेप करना है। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे रीशेप फंक्शन का, ठीक है, समझ में आया अच्छे से? Now display second and third element of array vowel. अब वॉवेल की जो अरे थी, वॉवेल की अरे क्या थी? ए ई आई ओ यू, है ना। अब अरे के जो एलिमेंट होते हैं वो कैसे स्टोर होते हैं? अरे के एलिमेंट स्टोर होते हैं इंडेक्सेस के अकॉर्डिंग। तो ये 0 पे सेव है, ये 1 पे स्टोर है, ये इसको हम एक्सेस करेंगे 2 इंडेक्स से, इसको 3 इंडेक्स से, इसको 4 इंडेक्स पे। अब आपको सेकंड और थर्ड एलिमेंट को एक्सेस करना है, मतलब आपको इन दोनों एलिमेंट को एक्सेस करना है, ई और आई को। तो इनके इंडेक्सेस क्या होंगे? 1 और 2। तो आप कैसे एक्सेस करोगे? वॉवेल नाम की अरे है ना, तो वॉवेल्स ऑफ 1, जब आप वॉवेल्स ऑफ 1 लिखोगे तो आपको ई मिलेगा, जब आप वॉवेल्स ऑफ 2 लिखोगे तब आपको आई मिलेगा। तो क्या लिखा है हमने यहाँ पे? Vowels of 1 and vowels of 2, ठीक है। तो आपको सेकंड और थर्ड एलिमेंट मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि अरे की जो इंडेक्सिंग होती है वो 0 से शुरू होती है, पहला एलिमेंट 0 पोजीशन पे होता है, उसके बाद इंक्रीमेंट होते हैं प्लस वन प्लस वन से। सो ये चीज अच्छे से क्लियर हो गई है ना। यहाँ पे इंडेक्सिंग वाली चीज काम आ रही है आपकी। तो इंडेक्सिंग वाली जो वीडियो मैंने बनाई थी ना, बस वो इसी तरीके के क्वेश्चंस के लिए है। Okay, now display all elements in second and third row of array my array 1। My array 1 जो हमने क्रिएट की थी उसके सेकंड और थर्ड एलिमेंट को, रो के सेकंड और थर्ड एलिमेंट को आपको एक्सेस करना है। तो माई एरे 1 के सेकंड और थर्ड एलिमेंट को एक्सेस करना है, मतलब कि आपको फर्स्ट और सेकंड एलिमेंट को एक्सेस करना है। तो माई एरे 1 जैसे वॉवेल्स एक्सेस किया, बिल्कुल इसी तरीके से माई एरे के एलिमेंट को आप एक्सेस कर पाओगे। Clear? Now Display the element in first and second column of the my array. अब माई एरे वन के फ़र्स्ट और सेकंड कॉलम के एलिमेंट को एक्सेस करना है। तो यहाँ पे देखो स्लाइसिंग यूज़ होगा। मैंने बताया था स्लाइसिंग का मतलब क्या था कि आपको एरे का नाम स्पेसिफाई करना है, यहाँ पे रो के इंडाइसेस आएँगे, कॉलम से सेपरेट होके कॉमा लगा के यहाँ कॉलम के इंडाइसेस आएँगे, कॉलम से सेपरेट होके, कहाँ से कहाँ तक आपको वैल्यू को एक्सेस करना है, ये स्लाइसिंग होता है। फाइन। अब यहाँ पे माई एरे के फ़र्स्ट एंड सेकंड कॉलम के एलिमेंट को एक्सेस करना है कि फ़र्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम के पूरे पूरे एलिमेंट आपको मिलना चाहिए। तो क्या मेंशन किया हमने, रो तो पूरी सिलेक्ट होगी, है ना, जो रो है वो पूरी सिलेक्ट होगी, लेकिन यहाँ पे जो पहला कॉलम है वो और जो दूसरा कॉलम है उसकी वैल्यूज आपको सिलेक्ट करनी है। तो रो तो सारी सिलेक्ट होना है, तो रो के जो इंडाइसेस है उसको हमने ब्लैंक छोड़ दिया है। यहाँ देखो ब्लैंक है ना, कुछ भी मेंशन किया है क्या, ये जो कॉलन है उसके आसपास हमने कुछ भी मेंशन नहीं किया है। जब कॉलन के आसपास कुछ नहीं होता है मतलब कि आप सारी रो को सिलेक्ट कर रहे हो, लेकिन कॉलम के आगे हमने क्या स्पेसिफाई किया है कि हमें फ़र्स्ट और सेकंड को एक्सेस करना है, तो वन कॉलन टू मतलब स्टार्ट और एंड वैल्यू आपने यहाँ स्पेसिफाई की है। इसी तरीके से यहाँ पे आपको पहला कॉलम मिलेगा और यहाँ पे आपको मिलेगा दूसरा कॉलम। सो ये चीज अच्छे से समझ में आ गई ना, कैसे आपने स्लाइसिंग किया। सो स्लाइसिंग वाली वीडियो ध्यान है तो आपको ये चीज अच्छे से समझ में आई होगी, होप, है ना। Now display the element of first and second and third row. ध्यान से सुनो, display the element of first column, first column के एलिमेंट और सेकंड और थर्ड रो के एलिमेंट, मतलब कि ये सेकंड और थर्ड आपकी तीन रो हैं सपोज, तो सेकंड और थर्ड रो के एलिमेंट और ये पहले कॉलम के एलिमेंट, इन्हें आपको एक्सेस करना है। समझ में आया? तो यहाँ पे रो इंडाइसेस पे हमने लिख दिया वन टू फोर और कॉलम इंडाइसेस पे हमने लिख दिया जीरो टू वन। तो इस तरीके से आप क्या कर पाओगे कि यहाँ से आप फर्स्ट कॉलम और सेकंड और थर्ड रो के इस पार्ट को एक्सेस कर पाओगे, किसके, एरे के। क्लियर? तो लिखने का तरीका समझ में आ गया, स्लाइसिंग समझ में आ गई। यहाँ पे स्लाइसिंग और इंडेक्सिंग पर बेस्ड था ये क्वेश्चन। नाउ नेक्स्ट, अब जी वाला पार्ट क्या दिया हुआ है, reverse the array of vowels. अब जो वॉवेल की एरे है उसे क्या करना है, हमें रिवर्स करना है, ठीक है। सो ए ई आई ओ यू ये हमारी वॉवेल की अरे थी। जब आपको इसको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करवाना है, मतलब आप चाहते हो कि यू ओ आई ई और ए इस ऑर्डर में, ये रिवर्स ऑर्डर है, इस ऑर्डर में आपकी अरे प्रिंट हो। तो रिवर्स ऑर्डर में जब नंबर प्रिंट करवाने होते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, तो ये भी हमने स्लाइसिंग में देखा था कि आपको पूरे एलिमेंट स्टार्ट से एंड तक एक्सेस करने हैं, तो हमने यहाँ पर कॉलम और जो आपका स्टार्ट और एंड वैल्यू है उसको हमने ब्लैंक रखा। जब स्टार्ट और एंड वैल्यू आप ब्लैंक रखते हो किसी एरे की, ये स्टार्ट और ये एंड वैल्यू मतलब कि पूरे एलिमेंट सिलेक्ट होना है। अब यहाँ पे हम स्टेप प्रोवाइड करते हैं, तो स्टेप हमने निगेटिव प्रोवाइड करी, दैट इज माइनस वन।
जब आप माइनस वन प्रोवाइड करोगे तो क्या होगा कि जो एलिमेंट प्रिंट होना शुरू होंगे वो पीछे से एरे के लास्ट से शुरू होंगे प्रिंट होना, और कहां तक, लास्ट से एंड तक प्रिंट होंगे। तो वो कैसे हो जाने वाले हैं, रिवर्स हो जाने वाले हैं। सो वॉवेल्स नाम की एरे थी, उसको हमने स्लाइस किया कुछ इस तरीके से कि स्टार्ट से एंड तक सारे एलिमेंट सिलेक्ट होंगे, सारे प्रिंट होंगे, लेकिन स्टेप जो इंक्रीमेंट होगा वो माइनस वन से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो एक एक एलिमेंट ऑपोजिट ऑर्डर में प्रिंट होते चले जाएंगे। सो उससे एक रिवर्स एरे जनरेट होगी। ओके, तो रिवर्स एरे जनरेट करवाना है, है ना, तो उसके लिए हमने क्या किया, इस तरीके से स्लाइसिंग एक्सेस किया। Okay, now next is question number 6, using the arrays created in question number 4 above, write numpy commands for the following. अब वही क्वेश्चन नंबर 4 जिसमें आपने ones, zeros, vowels, my array 1, my array 2 create किया, उस पर ही बेस्ड नेक्स्ट क्वेश्चन है। Divide all elements of arrays ones by 3। ठीक है, पहला क्या है कि जो वंस नाम की अरे है जिसमें सारे एलिमेंट 1 1 1 है, उन्हें 3 से डिवाइड करना है सारे एलिमेंट को। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम यूज करेंगे अरिथमेटिक ऑपरेशन डिवीजन। डिवीजन के लिए अरिथमेटिक ऑपरेशन स्लैश यूज किया जाता है। एरे का नाम लिख देना है, स्लैश लगाना है और 3 जिससे डिवाइड कर देना है। तो सारे एलिमेंट क्या हो जाएंगे, 3 से डिवाइड हो जाएंगे। Now add the arrays my array 1 and my array 2। My array 1 और माई एरे 2 को आपको ऐड करना है, प्लस करवाना है, सारे एलिमेंट जो होंगे उनके एडिशन करवाना है। सो, उसके लिए हम किसका यूज करेंगे, किस ऑपरेटर का, प्लस ऑपरेटर का। एरे 1 का नाम लिखा, प्लस लगाया, एरे 2 का नाम लिखा। तो ये क्या है, ये कुछ अरिथमेटिक ऑपरेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस है। इसी तरीके से सब्ट्रैक्ट कर सकते हो आप my array 1 from my array 2 and store the result in new array, और एक नई एरे में आपको रिजल्ट स्टोर करवाना है। सो माई एरे 2 में से माई एरे 1 को आपने माइनस किया बाय माइनस ऑपरेटर, और न्यू नाम की एक एरे में हमने जो है रिजल्ट को स्टोर करवाया। कहाँ पे, न्यू नाम की एरे में। सो, बहुत इजी है ये भी। Multiply array 1 and array 2 element wise. अब एलिमेंट वाइज मल्टीप्लाई करवाना है तो मल्टीप्लीकेशन दो तरीके से हमने देखा था, एक मैट्रिक मल्टीप्लीकेशन और एक एलिमेंट वाइज मल्टीप्लीकेशन, ठीक है, जो नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन होता है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए आप नॉर्मल जो मल्टीप्लाई करना है आपको एलिमेंट वाइज, उसके लिए हम यूज करते हैं स्टार। तो माई एरे 1 के एलिमेंट स्टार लगाया, देन माई एरे 2 के एलिमेंट एरे को एक्सेस किया। तो स्टार से क्या होगा, दोनों एरे के जो एलिमेंट है वो मल्टीप्लाई हो जाने हैं, ठीक है। Now do the matrix multiplication of my array 1 and 2 and store the result in new array, that is my array 3. Okay, so यहाँ पे क्या करना है अब आपको, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करना है। मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन बताया था ना कि हर रो जो है वो दूसरे, अ, जो एरे होगी उसके कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, ठीक है। सपोज यहाँ पे दो रो है तो पहले ये रो इन तीनों कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, है ना, फिर ये वाली रो इन तीनों कॉलम से मल्टीप्लाई होगी। जो आंसर होगा वो प्लस होगा और रिजल्टिंग एरे क्रिएट होने वाली है। सो इसी को हम क्या कहते हैं, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कहते हैं, जिसके लिए हम किस साइन का यूज करते हैं, एट द रेट साइन का यूज करते हैं। सो यहाँ पे क्या किया हमने, देखो my array 1 at the rate का साइन यूज किया, my array 2 at the rate matrix multiplication के लिए होता है। इसको आप असाइन करवा लो किसमें, इसको आप असाइन करवा लो एक न्यू अरे माई अरे 3। तो उसके लिए क्या लिखेंगे हम, My array three is equals to my array one at the rate then my array two. ठीक है, आई समझ में बात? कैसे आपने क्या किया, इन दोनों का मैट्रिक मल्टीप्लिकेशन इस थर्ड एरे में स्टोर करवाया, इक्वल का साइन लगा के, इक्वल से असाइन हो गई values. Now divide my array one by my array two. Array one को एरे टू से आपको डिवाइड करवाना है, तो डिवाइड करवाने के लिए आप यूज करते हो स्लैश का, बैकवर्ड स्लैश का, है ना, जिससे डिवीजन हो जाता है। तो ये था अरिथमेटिक जो ऑपरेशंस हमने देखे थे उन पर बेस्ड क्वेश्चन। सो होप आपको अच्छे से समझ में आया। अब देखते हैं हम नेक्स्ट इसका part, find the cube of all elements of my array one and divide the resulting array by two, है ना, कि क्यूब आपको निकलवाना है माई एरे में जितने भी एरे वन में जितने भी एलिमेंट हैं उन एलिमेंट का क्यूब करवाना है। तो क्यूब करवाना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक्सपोनेंशियल ऑपरेटर का यूज करते हैं, है ना। सो यहाँ पे आप एरे का नाम लिखोगे, एक्सपोनेंशियल क्यूब करवाना है तो थ्री लिख दिया, तो इस एरे में जितने भी एलिमेंट होंगे उनका क्यूब हो जाने वाला है। और क्यूब होने के बाद जो आंसर आएगा उसको टू से डिवाइड भी करना है। तो देखो क्या लिखा, एरे वन का नाम लिखा, डबल स्टार का यूज किया, सिंगल स्टार मल्टीप्लाई के लिए यूज होता है, डबल स्टार एक्सपोनेंशिएशन के लिए यूज होता है। तो यहाँ पे थ्री पावर आपको कैलकुलेट करवानी है, क्यूब करवाना है एक्चुअली, ठीक है। तो यहाँ पे my array double star three लिखने से क्या हुआ, क्यूब कैलकुलेट हो गया हर एक एलिमेंट का। और उसके बाद फिर हमने ब्रैकेट लगाया और ब्रैकेट के बाद हमने फिर टू लिखा, मतलब कि टू से डिवाइड हो जाएंगे सारे एलिमेंट क्यूब होने के बाद। Okay, find the square root of all elements of my array two and divide the resulting array by two. Square root आपको फाइंड आउट करना है, माई एरे टू के सारे एलिमेंट का स्क्वायर रूट आपको फाइंड आउट करना है और जो आंसर आएगा उसको फिर टू से डिवाइड कर देना है। The result should be rounded off. अब जो रिजल्ट आएगा उसको आपको राउंड ऑफ भी करना है टू डेसिमल प्लेसेस तक। तो यहाँ तीन चीज हो रही है, ध्यान से समझो। पहला स्क्वायर रूट कैलकुलेट हो रहा है, जो आंसर आएगा वो टू से डिवाइड हो रहा है, और आंसर कैसे शो होगा, डेसिमल के बाद टू प्लेसेस तक शो होगा। तो तीन चीजें यहाँ पे करनी है आपको। सो जिसके लिए हमने क्या करा, सबसे पहले तो numpy लाइब्रेरी का सबसे पहला काम हमने किया है कि एसक्यूआरटी फंक्शन का यूज कर लिया। एसक्यूआरटी फंक्शन का यूज करा। एसक्यूआरटी क्या करेगा, स्क्वायर रूट कैलकुलेट करेगा, किस एरे पर, माई एरे टू पर। तो माई एरे टू हमने उस ब्रैकेट में पास कर दिया एसक्यूआरटी के फंक्शन में, ठीक है। अब इसका स्क्वायर रूट जनरेट हुआ। स्क्वायर रूट जनरेट होने के बाद में क्या स्टेप थी कि ये टू से डिवाइड हो जाए, तो जो भी आंसर आएगा वो टू से डिवाइड हो जाने वाला है। अब टू से डिवाइड होने के बाद में हमने यूज कर लिया राउंड फंक्शन को। राउंड फंक्शन के लिए हमने क्या लिखा, जो आंसर यहाँ पे जनरेट होगा डिवीजन के बाद वो टू डेसिमल प्लेसेस तक आपको शो होगा। राउंड फंक्शन का काम लिस्ट में देखा था ना, लिस्ट डिक्शनरी में, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे भी काम करता है राउंड फंक्शन की जो नंबर है उसको राउंड ऑफ कर देगा और जो डेसिमल प्लेसेस आप मेंशन करोगे उतने डेसिमल प्लेसेस तक वो फंक्शन उस पर्टिकुलर नंबर को राउंड ऑफ करेगा। ओके, सो ये चीज क्लियर हुई अच्छे से। एसक्यूआरटी अप्लाई करा आपने पहले, np dot sqrt, किस एरे के एलिमेंट को स्क्वायर रूट करवाना है, माई एरे टू नाम की जो एरे है उसके सारे एलिमेंट को स्क्वायर रूट करवा दिया। यहाँ से जनरेट हो गया स्क्वायर रूट, है ना। अब इस पूरे स्क्वायर रूट को जो जनरेट करवाया उसको टू से डिवाइड करवा दिया, ये टू से डिवाइड हो गया, है ना। अब इसके बाद क्या करवाना है, डिवाइड करने के बाद जो नंबर जनरेट होगा तो उसके लिए हमने यहाँ पे यूज कर लिया राउंड फंक्शन। राउंड फंक्शन क्या करेगा, यहाँ जो भी डिवीजन से नंबर जनरेट हो रहे हैं कॉमा लगा के हमने यहाँ एक और टू पास कर दिया, वो क्या करेगा, जो भी फ्लोट नंबर आ रहा है उसको टू डेसिमल प्लेसेस तक शो करेगा। तो इसके लिए हमने np डॉट राउंड फंक्शन को एक्सेस कर लिया कुछ इस तरीके से। Okay, so hope you understand. Now question number seven is using the arrays created in question number four above, write numpy commands for the following. Question number seven में क्या पूछा है आपसे कि क्वेश्चन नंबर फोर में जो एरेज हमने क्रिएट करी, zeros, ones, vowels, my array one, my array two, है ना, उनके लिए कुछ numpy कोड आपको लिखना है। अब क्या कंडीशन है, पहली कंडीशन दी है find the transpose of ones and my array two. Ones array और माई एरे टू दोनों के ट्रांसपोज के लिए आपको कोड लिखना है। तो ट्रांसपोज करने के लिए हम क्या करते हैं, ट्रांसपोज फंक्शन का यूज करते हैं। एरे का नाम लिखते हैं, डॉट लगाते हैं, ट्रांसपोज फंक्शन का यूज करते हैं। तो ट्रांसपोज फंक्शन का काम क्या होता है, रो को कॉलम में इंटरचेंज करना, कॉलम को रो में इंटरचेंज करना, यही काम होता है ट्रांसपोज का। सो कैसे यूज करना है आपको, एरे का नाम लिखा, वंस, डॉट लगाया, ट्रांसपोज फंक्शन का यूज किया। वैसे सिंपल हमने माई एरे टू का नाम लिखा, डॉट लगाया, ट्रांसपोज फंक्शन का यूज किया। तो जो वंस एरे थी वो टू क्रॉस फाइव की थी, कितने की थी, टू क्रॉस फाइव की थी। तो अब ये ट्रांसपोज होकर कितने बाय कितने की हो जाने वाली है, तो ट्रांसपोज होने के बाद में ये फाइव क्रॉस टू की हो जानी है। मतलब कि टू रो थी, फाइव कॉलम थे, ट्रांसपोज होकर फाइव रो टू कॉलम में इंटरचेंज हो गए। ऐसे माई एरे टू कितने बाय कितने की थी, थ्री क्रॉस फाइव की थी, तीन रो थी, पांच कॉलम थे। तो ये भी जब ट्रांसपोज हुआ तो ट्रांसपोज होने के बाद में रो कॉलम में इंटरचेंज हो गए, कॉलम रो में इंटरचेंज हो गई, मतलब फाइव कॉलम हो गए, थ्री रो हो गई। ओके, सो ट्रांसपोज फंक्शन का प्रैक्टिकल भी हम देख चुके हैं। Now sort the array vowels in reverse. अब देखो जो एरे है उसको हमने रिवर्स करना कैसे सीखा था, स्लाइसिंग में देखा था अभी कि एरे का नाम लिखना है। सपोज वॉवेल्स नाम की आपकी एरे है जिसमें स्टार्ट और एंड वैल्यू आपने स्पेसिफाई किया कि कहां से कहां तक आपको एरे को एक्सेस करना है। तो ए से लेकर यू तक, ए ई आई ओ यू पूरी एरे को एक्सेस करना है। कितने स्टेप से आगे बढ़ना है आपको, माइनस वन। तो माइनस वन जैसे आपने स्पेसिफाई किया तो आपने ऑपोजिट ऑर्डर में एरे के एलिमेंट को एक्सेस किया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर उन एलिमेंट को सॉर्ट करना है। तो सॉर्ट मतलब अरेंज करना है ना, एक ऑर्डर में। तो अरेंज करने के लिए हम किस फंक्शन का यूज करेंगे, यहाँ पर इस एरे को जो रिवर्स हो चुकी है इसके पहले हम यहाँ पे यूज कर लेंगे सॉर्ट फंक्शन को। किस फंक्शन का यूज कर लेंगे, सॉर्ट फंक्शन का। ठीक है, तो सॉर्ट फंक्शन क्या करेगा, सॉर्ट फंक्शन इस रिवर्स्ड एरे को सॉर्ट कर देगा। तो numpy लाइब्रेरी का एक फंक्शन है सॉर्ट फंक्शन, जिसका यूज करके आप वॉवेल्स नाम की अरे को जो रिवर्स हो चुकी है उसे आप सॉर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए हमने क्या लिखा, प्रिंट स्टेटमेंट में np dot sort function और वॉवल्स नाम की अरे को हमने स्लाइस करके एक्सेस करा है रिवर्स ऑर्डर में, और वो रिवर्स ऑर्डर में हो गई और उसके बाद में सॉर्ट होके आपको आउटपुट शो हो रहा है। Okay, now using the arrays created in question number 4 above, write numpy commands for the following. Same question number 4 में वही चार एरेज हैं, उन पर बेस्ड कुछ आपको numpy कमांड्स लिखनी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पहला क्वेश्चन लिखा है use numpy dot split function. आपको किसका यूज करना है, स्प्लिट फंक्शन का यूज करना है, ठीक है। स्प्लिटिंग दी अरेज हमने टॉपिक देखा था कि कैसे स्प्लिट करते हैं एरे को हम, है ना। सो बिल्कुल यहाँ पे आप स्प्लिट फंक्शन का यूज करोगे। अब वही चार एरेज पे zeros, ones, vowels, my array 1 and my array 2 पर। To split the array my array 2 into 5 arrays. देखो जो 2 नाम की वाली अरे थी हमारी, अरे 2 थी, उसको आपको 5 एरे में डिवाइड करना है, स्प्लिट करना है column wise. Okay, column wise. Store your resulting array in my array 2A, और जो 5 एरे क्रिएट होने वाली है उसमें पहली एरे होगी array 2A, array 2B, array 2C, array 2D and array 2E। तो ये 5 एरे हमें क्रिएट करना है। तो सबसे पहले तो हम देख लें कि माई एरे 2 जो क्रिएट की थी हमने वो कितने बाय कितने की थी, वो थी आपकी थ्री क्रॉस फाइव की। मतलब यहाँ पे उसमें 3 रो थी और 5 कॉलम थे। कितने कॉलम थे? 5 कॉलम थे, ठीक है। तो अब इन्हें कॉलम वाइज आपको एक्सेस करना है। कैसे एक्सेस करना है आपको? इन्हें कॉलम वाइज एक्सेस करना है। मतलब आप इनकी सब एरे क्रिएट करने वाले हो। ये पहली एरे, ये दूसरी एरे, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। इनके नाम क्या हो जाएंगे? ये माई अरे टू ए से एक्सेस करो, इसको टू बी से एक्सेस करो, इसको टू सी, टू डी और टू ई, है ना। My array two A two B, ये हमें सब अरेज क्रिएट करनी है थ्री क्रॉस फाइव की। ओके, एंड इन एरेज को आपको फिर क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है। तो प्रिंट करवाने के बाद आप कैसे इसे पहले तो स्प्लिट करते हो, स्प्लिट करने के बाद कैसे आप इसे एक्सेस करते हो। तो स्प्लिटिंग में हमने क्या देखा था स्प्लिट फंक्शन में कि आप एरे को कितने भी पार्ट में, कितने भी सब एरे के पार्ट में स्प्लिट कर सकते हो, इक्वल हाफ्स में स्प्लिट कर सकते हो, रो वाइज कॉलम वाइज कैसे भी स्प्लिट कर सकते हो। सो यहाँ पे हमें कॉलम वाइज स्प्लिट करना है, एक एरे के सब पांच सब पार्ट हमें क्रिएट करना है, ठीक है। सो हम क्या स्पेसिफाई करेंगे सबसे पहले, तो उन पांचों सब अरेज के नाम लिख देते हैं कॉमा लगा के, जिनमें हमें स्प्लिटिंग अरेज को स्टोर करवाना है। तो my array two A, two B, two C, two D, two E, ये पांच सब अरेज हैं, ठीक है, जिसमें पांच कॉलम स्टोर होना है एक होल एरे के स्प्लिट होके। नाउ फंक्शन यूज करा np dot split. Split function में हमने पास क्या किया पैरामीटर, जिस एरे को स्प्लिट करना है पांच सब एरे में, उस एरे का नाम।
अब कितने पार्ट में आपको स्लाइस करना है उसको, कितने पार्ट में आपको उसको स्प्लिट करना है, पाँच पार्ट में। तो इंटीजर वैल्यू हमने यहाँ फाइव दे दी। कैसे, रो वाइज या कॉलम वाइज? तो कॉलम वाइज ना, तो x equals to one specify कर दिया, x equals to one column wise split. तो स्प्लिट फंक्शन के, के अंदर आपने तीन पैरामीटर पास किए, वो एरे जिसको स्प्लिट करना है, इंडेक्स वैल्यू इंटीजर में आपने पास की कि कितने पार्ट में आपको स्प्लिट करना है, पाँच पार्ट में, तो फाइव, और किसके अकॉर्डिंग स्प्लिट करना है, रो वाइज या कॉलम वाइज, तो रो कॉलम वाइज करना है इसलिए x equals to one. Row wise करना होता तो डिफॉल्ट रो वाइज ही होता है स्प्लिटिंग, तो यहाँ पे आप कुछ एक्सेस पैरामीटर पास नहीं भी करते हैं तो रो वाइज स्प्लिटिंग होती, या फिर आप x equals to zero specify करते फॉर रो वाइज स्प्लिटिंग। ये अच्छे से समझ में आया। अब क्या बोला इन्होंने यहाँ पे कि प्रिंट भी करवाओ एरे को, तो हमने हर एक एरे को जो पाँचों एरे हैं उन्हें प्रिंट करवा लिया। तो क्या होगा, फर्स्ट वाले एरे में आपको पहला कॉलम शो होगा, दूसरा कॉलम शो होगा, तीसरा कॉलम शो होगा, जो पाँच कॉलम थे उनकी पाँच अलग अलग सब एरेज क्रिएट हो जाएँगे। तो एक होल एरे जिसमें पाँच कॉलम थे, तीन रो थी, उनके पाँच अलग अलग एरेज यहाँ पर स्प्लिट फंक्शन का यूज करके क्रिएट हुए। Okay, now B, split the array, concatenate the arrays my array 2a, 2b and 2c into array having three rows and three columns. अब जो हमने एक रो एरे क्रिएट किया था my array 1, जिसमें क्या था, थ्री रो थी और थ्री कॉलम थे, मतलब तीन रो थी और तीन कॉलम थे, ठीक है, थ्री क्रॉस थ्री की एरे थी। इसको स्प्लिट करना है हमें, कैसे इसको स्प्लिट करना है हमें, यहाँ पर स्प्लिट नहीं करना है, इसको हमें कॉन्केटिनेट करना है स्प्लिट करने के साथ, ठीक है। तो जो आपने स्प्लिट की है एरेज उन्हें कॉन्केटिनेट करना है। क्वेश्चन फिर से समझ लो, माई एरे वन थी जिसमें तीन रो थी, तीन कॉलम थे, ठीक है, इस तरीके से। अब इसको पहले आपको स्प्लिट करना है, स्प्लिट करके आपको तीन एरे बनानी है two A two B two C में, ओके, और फिर उन्हें आपको कॉन्केटिनेट करना है। तो कॉन्केटिनेट करने के लिए किसका यूज करेंगे हम, कॉन्केटिनेट फंक्शन का यूज करेंगे। सो np dot concatenate function का यूज किया, जिसमें हमने तीनों स्प्लिटिंग अरेज को पास कर दिया। तो जो स्प्लिटिंग अरेज थी उन स्प्लिटिंग अरेज को जब आपने यहाँ पास किया कॉन्केटिनेट फंक्शन में, तो कॉन्केटिनेट फंक्शन का काम होता है जॉइन टू और मोर अरेज एलिमेंट, दो या दो से ज्यादा एरेज के एलिमेंट को ज्वाइन करके एक सिंगल एरे में रिप्रेजेंट करता है कॉन्केटिनेट फंक्शन। तो यहाँ पे जो आपने अभी स्प्लिट किए थे part two A two B two C को, उनको आपने जब कॉन्केटिनेट फंक्शन के ब्रैकेट में पास किया तो तीनों अरे के जो एलिमेंट थे वो कॉन्केटिनेट हो गए और एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स रेडी हो गई कॉन्केटिनेट करने के बाद। सो ये चीज अच्छे से समझ में आई, कैसे समझ में आई, क्लियर है? Okay, now create a 2D array called myArray4 using a range having 14 rows and 3 columns with वैल्यू माइनस वन क्या क्रिएट करना है आपको? टू डी अरे क्रिएट करना है। अब आपको एक नई अरे क्रिएट करना है टू डी अरे जिसका नाम होगा माई अरे फोर। किस फ़ंक्शन का यूज़ करके क्रिएट करना है? अरेंज फ़ंक्शन का यूज़ करके क्रिएट करना है। अब उस अरे में कितने रो कॉलम होंगे? 14 रो होंगी और 3 कॉलम होंगे। कितनी रो होगी? 14 रो होंगी, ठीक है, अप टू 14 रो होंगी और 3 कॉलम्स होंगे। Okay, with start value minus one. अब अरेंज फ़ंक्शन में तो हम एक वन डायमेंशनल अरे क्रिएट करते हैं, मतलब जब आपको एक वन डायमेंशनल अरे मिलेगी उससे आप क्या कर सकते हो, इसको रीशेप कर सकते हो किसमें, 14 क्रॉस थ्री की अरे में, ठीक है। तो हम यहाँ पे रीशेप फ़ंक्शन का यूज़ कर लेंगे। अरेंज फ़ंक्शन से हम इस अरे को क्रिएट कर लेते हैं। अरेंज फ़ंक्शन से क्या करेंगे, इस अरे को क्रिएट कर लेते हैं जिसमें स्टार्ट वैल्यू माइनस वन होगी। तो अरेंज फ़ंक्शन में आपको स्पेसिफाई करनी होती है start value comma step size होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, है ना, माइनस नहीं, स्टेप साइज़ क्या होगा zero point two five, and value अभी आपको स्पेसिफाई यहाँ करनी होगी, ठीक है। अब 14 क्रॉस थ्री मतलब कितने एलिमेंट होने चाहिए रीशेप करने के बाद, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें एंड वैल्यू देनी पड़ेगी। समझ में आया? Okay, so split this array row size into three equal parts and print the result. जैसे फिर ये अरे प्रिंट होगी उसको तीन इक्वल पार्ट में आपको स्प्लिट भी करना है और उसका रिजल्ट भी प्रिंट करवाना है। तो इस क्वेश्चन को ना थोड़ा बहुत ध्यान से समझना क्योंकि इसमें तीन चार चीजें एक साथ पूछी हुई हैं। पहले तो आपसे बोला है कि अरेंज फ़ंक्शन से एक एरे क्रिएट करो, ठीक है, जिसकी स्टार्ट वैल्यू माइनस वन। पहला स्टेप क्या होगा, हम अरेंज फ़ंक्शन का यूज करेंगे, ठीक है, जिसमें स्टार्ट वैल्यू और स्टेप हमने स्पेसिफाई कर दिया, ये हमें गिवन है, ठीक। तो एक एरे क्रिएट हो जाएगी, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, इससे एक नई अरे क्रिएट करना है, कितने की, 14 क्रॉस थ्री की, ठीक है, 14 रोज और 3 कॉलम हो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नई अरे क्रिएट करने के लिए रीशेप फ़ंक्शन का यूज कर लेंगे, जिससे माई एरे नाम, माई एरे फोर नाम की एक एरे क्रिएट कर लेंगे हम, है ना, जिसमें एलिमेंट क्या होंगे, ये माइनस वन से लेके जो भी आप यहाँ स्पेसिफाई करोगे उसके सारे एलिमेंट आ जाने वाले हैं, ठीक है। 14 क्रॉस थ्री जितना भी होता है उतने एलिमेंट यहाँ होने चाहिए, समझ में आया? इस अरेंज फ़ंक्शन के थ्रू अरे में एलिमेंट होना चाहिए। तो रीशेप कर लिया। अब रीशेप करने के बाद आपको इस एरे को क्या करना है, स्प्लिट करना है। क्या करना है, स्प्लिट। तो स्प्लिट कैसे करोगे, स्प्लिट फ़ंक्शन का यूज करके। कितने पार्ट में स्प्लिट करना है, तीन इक्वल पार्ट में स्प्लिट करना है। कितने इक्वल पार्ट में, तीन इक्वल पार्ट में। तो 14 रोज हैं और 3 कॉलम्स हैं, तो 3 कॉलम के हिसाब से आप तीन इक्वल पार्ट में स्प्लिट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमें इसको फिर स्प्लिट करना है 3 इक्वल पार्ट में, ठीक है। सो इतना आपको यहाँ पे करना है। ये तीन चीजें आपको यहाँ पे यूज करनी है, तीन फंक्शंस का यूज करना है, अरेंज का, रीशेप का और स्प्लिट फ़ंक्शन का। कैसे यूज किया है अब देखो।
माई एरे फोर नाम से एक एरे क्रिएट करा जिसमें np डॉट अरेंज फंक्शन का यूज करा। अरेंज में स्टार्ट वैल्यू माइनस वन दी, 9.5 हमने एंडिंग वैल्यू दे दी, है ना, कि 9.5 तक ये अरे क्रिएट होगी और 0.25 स्टेप से आगे बढ़ेगी, 0.25 0.25 का डिफरेंस होगा। अब रीशेप फंक्शन का यूज करा। अब ये जो अरे यहाँ क्रिएट हुई उससे एक 14 क्रॉस 3 की अरे क्रिएट हो जाने वाली है, 14 रो और 3 कॉलम वाली अरे। अब यहाँ पे माई एरे 4 14 क्रॉस 3 की क्रिएट हो गई। उसके बाद हमें क्या करना है, उसको प्रिंट करवा लिया। प्रिंट करवाने के बाद हमें इसको स्प्लिट करवाना है, तो कितने पार्ट में, तीन इक्वल पार्ट में स्प्लिट करवाना है। तो हमने यहाँ पर क्या किया, स्प्लिट फंक्शन में उस एरे का नाम लिखा, कॉमा लगा के थ्री लिख दिया कि तीन इक्वल पार्ट में स्प्लिट करवाना है, तो तीन इक्वल पार्ट में एरे स्प्लिट हो जाएगी। अब आप चाहो तो इसको असाइन करवा सकते हो किसी में। सपोज आपने लिखा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के लिए टी यूज कर लिया, is equals to NP dot split function use कर लिया, ठीक है, और यहाँ पे आपने ये पैरामीटर पास कर दिया। तो जब आप प्रिंट करवाओगे एफ को, फर्स्ट को, तो इसका जो तीन इक्वल पार्ट होंगे तो उसमें फर्स्ट पार्ट प्रिंट हो जाएगा, फिर सेकंड प्रिंट हो जाएगा, फिर थर्ड प्रिंट हो जाएगा। तो क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया ना, लिखना क्या है ये भी क्लियर हो गया अच्छे से। फाइन, आगे बढ़ते हैं। Tenth question, using the my array four created in our question, write commands for the following. अभी जो हमने क्वेश्चन नंबर फोर में माई एरे, सॉरी इसके प्रीवियस क्वेश्चन में माई एरे फोर क्रिएट किया 14 क्रॉस थ्री की, अब उस पर कुछ कमांड लिखनी है, ठीक है। So find the sum of all element, जितने भी एलिमेंट है माई एरे फोर में उन सारे एलिमेंट का सम हो जाए। तो सम करने के लिए हम किस फंक्शन का यूज करते हैं, सम फंक्शन का यूज करते हैं। तो कैसे यूज करते हो आप, numpy लाइब्रेरी का नाम लिखते हो, डॉट सम लिखते हो, और जिस एरे का सम करवाना है आपको उस एरे को हम यहाँ पास कर देते हैं। तो माई एरे फोर को हमने यहाँ पास कर दिया, तो फोर्टीन क्रॉस थ्री की एरे में जितने भी एलिमेंट होंगे होल एलिमेंट का सम यहाँ हो जाने वाला है। Find the sum of all element row wise. अब यदि आपको रो वाइज सम करवाना है तो सम कौन सा फंक्शन है कि स्टेटिस्टिकल फंक्शन है, स्टेटिस्टिकल ऑपरेशन जो मैंने पढ़ाया था उसमें हमने सम को देखा था। तो जितने भी स्टेटिस्टिकल ऑपरेशन थे उसमें जब आप एक्सेस इक्वल्स टू वन लिखते हो मतलब आप कॉलम वाइज स्पेसिफाई कर रहे हो, लेकिन होता कैसे कैलकुलेशन है, रो वाइज, यहाँ पे ऑपोजिट होता है। तो यहाँ पे आपको रो वाइज एलिमेंट को सम करवाना है तो हम एक्सेस इक्वल्स टू वन मेंशन कर देते हैं, है ना। तो सेम जो सम फंक्शन हमने ऊपर यूज किया वही सेम फंक्शन यूज करना है, कॉमा लगा के रो वाइज ऑपरेशन परफॉर्म करवाना है तो एक्सेस इक्वल्स टू वन लिखा। तो अब 14 क्रॉस थ्री मतलब जितनी भी 14 रो होंगी ना, हर एक रो के एलिमेंट का प्लस होता चला जाएगा, ठीक है। तो रो वाइज एलिमेंट आपको यहाँ पे मिलेंगे सम होके। Find the sum of element column wise. अब यदि कॉलम वाइज आप सम करवाना चाहते हो तो कॉलम वाइज के लिए हमने स्पेसिफाई कर दिया है यहाँ पे एक्सेस पैरामीटर जीरो के equal. So axis equals to जब आपने जीरो लिखा तो अब जो थ्री कॉलम्स थे उन पूरे पूरे थ्री कॉलम्स का सम हो जाएगा, ठीक है। कैसे, एनपी डॉट सम एरे को पास किया, कॉमा लगा के एक्सेस इक्वल्स टू जीरो लिखने से।
Now find the max of all element. देखो क्या लिखा है कि एरे में 14 क्रॉस 3 की जो एरे है उसके अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनमें से मैक्सिमम एलिमेंट कौन सा है वो फाइंड आउट हमें करना है। तो जिसके लिए हमने यूज किया है यहाँ पर मैक्स फंक्शन और यहाँ पे हमने उसमें एज ए पैरामीटर एरे को पास कर दिया। तो इस एरे से जो भी मैक्सिमम एलिमेंट होगा वो प्रिंट हो जाने वाला है। Find the min of all element in each row. अब यहाँ देखो मिनिमम फाइंड आउट करना है लेकिन रो वाइज, कि हर एक रो में कौन सा नंबर मिनिमम है। तो रो वाइज फाइंड आउट करना है तो आपने क्या किया, मिन फंक्शन का यूज किया, एरे को पास किया और एक्सेस की वैल्यू 1 पास की। जब एक्सेस इक्वल्स टू 1 आपने लिखा और एरे को आपने लिखा तो उस एरे में से रो वाइज मिनिमम एलिमेंट आपको शो होंगे। Find the mean of all element in each row. अब मीन कैलकुलेट करवाना है मतलब एवरेज कैलकुलेट करवाना है, वो भी रो वाइज। तो हर एक एलिमेंट जो आपके रो में है, ठीक है, 14 रो है, 14 रो में जितने भी एलिमेंट है उन सबका टोटल होगा और डिवाइड बाय 14 हो जाएगा, ठीक है। तो सम को जब आप डिवाइड करते हो नंबर ऑफ एलिमेंट से तो क्या कैलकुलेट होता है, एवरेज मीन कैलकुलेट होता है। तो यहाँ पे हमें क्या करवाना है, रो वाइज एलिमेंट को परफॉर्म करवाना है मीन। तो एक्स इक्वल्स टू 1 स्पेसिफाई किया, मीन फंक्शन का यूज कर लिया, ठीक है। सिंपल इसी तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है जी वाले पार्ट में स्टैंडर्ड डेविएशन कॉलम वाइज। तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, मीन से कोई सा भी नंबर जो आपकी एरे में है वो कितना डेविएट हो रहा है वो हम स्टैंडर्ड डेविएशन से कैलकुलेट करते हैं। तो स्टैंडर्ड डेविएशन को अप्लाई करने के लिए हम एसटीडी फंक्शन का यूज करते हैं। तो वैसे ही एसटीडी फंक्शन यूज किया। अब कॉलम वाइज आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकलवाना है। तो कॉलम वाइज जब स्टैंडर्ड डेविएशन निकलवाना है तो तीन कॉलम्स हैं, ओके, और कॉलम के लिए हम कौन सा पैरामीटर पास करेंगे, x is equals to 0। So array का नाम लिखना है, एक्स इक्वल्स टू 0 लिखना है, तो कॉलम वाइज क्या हो जाने वाला है, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट हो जाएगा। सो ये जो लास्ट क्वेश्चन था ये आपका स्टेटिस्टिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड था। तो स्टेटिस्टिकल ऑपरेशन वाली वीडियो यदि देखी है, प्रैक्टिकल देखा है, तो ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। सो टोटल 10 क्वेश्चंस हमने यहाँ डिस्कस किए। टेंथ क्वेश्चन में हमने सारे स्टेटिस्टिकल ऑपरेशंस देखे और प्रीवियस क्वेश्चंस में हमने इस चैप्टर के एक एक चीजों को डिटेल में डिस्कस किया, ठीक है। जैसे कि हमने क्या डिस्कस किया, arithmetic operation, sorting, transpose, reshape कैसे करना है, अलग-अलग तरीके से जीरोस वंस फंक्शन का यूज करके, है ना, अरेंज फंक्शन का यूज करके, अरे का यूज करके कैसे आप अरे को क्रिएट करते हो, साथ में इन एट्रीब्यूट्स का कैसे यूज करना है, shape, item size, D type जो एट्रीब्यूट्स हैं numpy array के, उनको कैसे यूज करना है, उन पर बेस्ड सारे क्वेश्चंस को आज हमने डिस्कस कर लिया with this solutions. Okay, so hope अब आपको कोई डाउट नहीं होगा इसमें। सो यदि वीडियो अच्छी लगी है तो इसे यूट्यूब के साथ साथ आप एक्सेस कर सकते हो magnet brains dot com website से भी। Magnet brains dot com type करना, इस तरीके का होम पेज शो होगा। यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना class 11। जैसे ही class 11 सिलेक्ट करोगे तो आ जाओगे कहाँ पर, अपने सब्जेक्ट class 11th आईपी पर। class 11th ip पे आ जाना, वॉच नाउ पे क्लिक करना, तो class 11th के सारे video lectures chapter wise available है, क्योंकि सारे चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, कोई भी ऐसा चैप्टर नहीं है जो रिमेनिंग है। सारे चैप्टर के वीडियो लेक्चर यहाँ मिलेंगे प्रैक्टिकल के साथ, जिसमें computer system, basic Python, list dictionaries, SQL, database, NumPy library, सारे चैप्टर्स यहाँ मिलेंगे आपको इमर्जिंग ट्रेंड से लेकर। ओके, जिस भी किसी वीडियो में डाउट है, इस तरीके से वीडियो प्ले होगा, तो कहीं किसी प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक free of cost education provide कर रहा है, ताकि आप अपनी एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो, साथ ही साथ अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सकते हो। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.